इस वीडियो में बात करने जारों नोकिया इट सेरको के बारे में और इसके कैमरा सेंपल से चेक करेंगे और टेस्ट करेंगे कि अगर में इसका कैमरा किस तरह से प्रफॉर्म करता है तो दोस्तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लो नीचे जाके रेड बटन है उसको हिट करके सब्सक्राइब करके आप जूले रहो तो दोस्तो यहाँ पे नोकिया से रको एक नए लेटेस्ट फ्लैक्सी फोन जो है वो इंडिया में नोकिया ने लांच किया है और दोस्तो स्क्रीन साइज है जो इसकी वो है 5.5 इंच की और आप जैसे देख सकते हो कि जो फ्रंट से स्क्रीन है वो कुछ-कुछ सेमसंग गेलक्सी के एज सीरीज की तरह आपको दिख रहा है और ओवियस सी बात है कि इसमें भी आपको एज टाइप का कार्व स्क्रीन मिलने वाला है हाला कि वो फिलिंग नहीं है वो फीचर साब आवेल नहीं कर सकते हैं लेकिन एक कर्व फिलिंग यहां पर आपको मिलने वाली है इसमें आपको मिलेगा 1.9 GHz का Snapdragon का 835 processor with 6 GB of RAM तो यहां पर एक आपको high end specification देखने को मिलेगा हाला कि 118 GB का internal storage मिलने वाला है देन दोस्तों यहां पर camera के मामले में 13 Megapixel का primary camera मिलेगा देन यहां पर एक secondary camera यह dual cameras है तो यहां पर 13 Megapixel का primary camera देन 12 Megapixel का जो secondary camera है वो मिलने वाला है और front में आपको मिलेगा 5 Megapixel का shooter जो आपको selfie लेने में help करेगा यहां पर आपको 3260 mmH की battery मिल जाएगी इसके साथ दोस्तों यहां पर आप right side में देखोगे तो right side में आपको मिलेगा volume rockers wake up button जिससे आप device का on या off कर सकते हो जैन यहां पर कोई आपको headphone jack नहीं मिलने वाला है अप टॉप में अगर देखो तो यहां पर कोई भी headphone jack की आपको सुविधा नहीं मिलने वाली है नीचे जाने पर यहां पर आपको मिलता है USB port USB Type-C port मिलने वाला है और यहां पर आप इससे अपने headphones को connect कर सकते हो देन दोस्त तो हम इस device के अंदर जाके देखते हैं कि आपको इसके अंदर क्या मिलता है तो आप screen का response देख सकते हो, देखने में काफी बढ़िया है और काफी responsive है तो दोस्तों अगर मैं इसकी Android की बात करूँ तो यह run करता है Android 8.0 Oreo पे जो कि एक नया latest Android version है, Google के द्वार लॉंच किये गया है बैक जो फिनिस है वो काफी stunning लग रहा है, देखने में काफी अच्छा सुन्दर बनाया है इन्होंने इस बार Nokia at Seracoco को और इसमें ceramic की जो परते हैं वो भी use करी गई है तो यह phone काफी solid है, तो यह खोल दिया हमने camera और हम इस image को click करके देखते हैं यहां पर stable कर लिया और click, दें दोस्तों देखिए यह किस तरह से इसकी quality जो है और आप screen देख सकते हैं, screen की quality अच्छी लग रही है यहां पर, और zoom करते जाने पर भी जो इस image है वो बिल्कुल भी blur नहीं हो रहा है, जी बिल्कुल भी इसमें एक फटने वाला हिसाब कोई भी नहीं आ रहा है, चारो तरफ से आप एंगल से देखो तो देखने में बिल्कुल real to life image यह खीच के आपको दे रहा है देन दोस्तो हम इसके, देन दोस्तो इसके अगर हम सेटिंग में चेक करें तो आपको फोटोस का मोड मिला है, पनावर्मा ब्यूटी प्रो, लाइफ बोके, सेटिंग्स का option मिलने वाला है यहां पर, देन यहां पर single और other यह एक बहुत ही का feature है जो आपको यहां पर आप ब familiarity काफी अच्छी है, और camera के साथ से द्यार काफी impress करने वाला phone है, बिल्कुल जैसा आप live देख सकते हो, मुझे कुछ बताने की दूरत नहीं है, कितनी बड़ी है quality की images यह ले रहा है, यहां पर एक mode भी है, जिसमें आप अपना front camera कम दिखा सकते हो, और rear camera जादा दिखा सकत हो, यह videos वगरा suit करने में आपको काम आएगी, जैसे की आपकी सकल जिसमें दिखनी चाहिए, वो उस तरह से आप कर सकते हो, इसको, then यह है video mode, यहां पर 2x zoom भी use कर सकते हो, 1x पर है, यह 2x, 2x में ज्यादा zoom हो जाएगा, और 1x में कम, 2x में वो जो secondary camera है, वो work करने लग जा करते हैं, front camera हमारा कैसा है, और यह रहां, जो हमारा front camera है, उसका image था, देखते हैं, इसकी clarity किस तरह सारी है, जो पहला image था, वो हिल गया था, then, यह देखे दोस्तों, जो इसकी clarity है, वो कितनी बढ़िया है, कितनी clear है, हाला कि लाइटनिंग कर रही है, लेकिन फिर भी जो इ कि एक premium brand है, 50,000 रुपे ले रहे हैं, तो आप अगर और premium brands के लिए जाना चाते हो, तो मैं आपको Nokia का 8-7 को suggest करने वाला हूँ, कि Nokia का 8-7 को ले सकते हो, अगर आपका 50,000 तक या premium smartphone खरिदने का आपको budget हो, तो Nokia का ले सकते हो, तो दोस्तों, होब कि आप कोई video पसंद आया हो अगर आप कोई video पसंद आयों, तो चैनल को subscribe करना ना भूलिया, मैं ऐसे ही, टेक्स एलिटेट ने-ने वीडियोज लाते रहते हैं